Artificial Intelligence आज Digital Marketing की दुनिया में अगर आप सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर या इंस्टाग्राम पर रील्स देख रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं, तो Artificial Intelligence या AI इस विषय पर हर कहीं बात की जा रही है। इतने सारे टूल्स एक्सप्लोर किए जा रहे हैं, इतने रील्स आ रहे हैं, इतने शॉर्ट्स आ रहे हैं, और जिसे देखो वो आजकल चैट जीपीटी और पता नहीं कौन-कौन सी AI के टूल्स के बारे में बात कर रहा है। अब ये AI है क्या और इसका Digital Marketing पर क्या असर होने वाला है? ये Digital Marketing आगे चलेगा या आगे सिर्फ AI चलेगा? आइए इस वीडियो में मैं इसके बारे में बात करने वाला हूं। नमस्ते, मेरा नाम संदीप बंसाली है। मैं Digital Marketing सिखाता हूं Hindi में, और आज इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं कि Digital Marketing और Artificial Intelligence, इन दोनों के बीच में क्या नाता है, क्या चल रहा है इन दोनों स्पेसेस में, और आगे चलकर इन दोनों फील्ड्स का फ्यूचर क्या है। ये एक्सप्लेन करने से पहले आइए मैं सबसे पहले तो आपको ये अंडरस्टैंड करवाता हूं कि Digital Marketing क्या होता है और AI kya hai. Digital Marketing बड़ा ही सिंपल कॉन्सेप्ट है। अगर आप अपनी मार्केटिंग में, प्रमोशंस में, एडवर्टीजमेंट्स में, रिसर्च में कहीं पर भी डिजिटल उपकरण इस्तेमाल करते हैं, मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, लैपटॉप यूज करते हैं, Internet का इस्तेमाल करते हैं, सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, तो ये सब Digital Marketing के अंडर आता है। और Artificial Intelligence जो है ये हायर फॉर्म ऑफ सर्च है। गूगल पर आम लोग जाते हैं जानकारी ढूंढने। गूगल पर जाकर जब आप कुछ भी टाइप करते हो, गूगल आपको जितनी उससे पॉसिबल हो उतनी अच्छी जानकारी लाकर दे देता है। Artificial Intelligence गूगल का बड़ा भाई है। Artificial Intelligence के बड़े सारे टूल्स हैं जहां पर लोग जाकर अलग-अलग सर्चेस करते हैं, अलग-अलग जानकारी हासिल करते हैं। और अब AI सिर्फ जानकारी नहीं दे रहा है, ये रिजल्ट दे रहा है, सॉल्यूशन दे रहा है, कंटेंट दे रहा है, और वो हर चीज कर रहा है जो एक इंसान एक्चुअली डिजिटल दुनिया में करता है। Artificial Intelligence is nothing but machine learning. जब से हमने Internet या डिजिटल दुनिया में कदम रखा है और जो जो हम कर रहे हैं ऑनलाइन, एल्गोरिदम्स, कंप्यूटर्स, सॉफ्टवेयर्स इसे समझ रहे हैं, पढ़ रहे हैं, हमारे पैटर्न से सीख रहे हैं। ये जो मशीन्स हैं, ये मशीन्स अब सीखना शुरू कर चुकी हैं, ये सोचना अब शुरू कर चुकी हैं, और इन्होंने अब रिजल्ट भी देना शुरू कर दिया है।
AI एक ऐसी Technology है जहां पर आप मशीन से जो भी करवाना चाहें डिजिटली वो आप करवा सकते हैं। आप सर्च करवा सकते हैं, आप कंटेंट क्रिएट करवा सकते हैं, आप सॉफ्टवेयर लिखवा सकते हैं, आप टेस्टिंग कर सकते हैं, आप उनसे राय तक मांग सकते हैं कि क्या सही है क्या गलत है। यहां पर AI की और डिस्क्रिप्टिव जानकारी देकर मैं आप लोगों को कंफ्यूज नहीं करना चाहता। यहां पर सिर्फ यह समझाना चाहता हूं कि Artificial Intelligence का मतलब है कि यह पूरी Internet की दुनिया जो है ये अब मशीन्स ने समझ ली है, सोच ली है और सोच समझकर ये अब आपको रिजल्ट देना शुरू करते हैं। तो इसके कुछ फायदे हैं और इसके कुछ नुकसान हैं। आइए यहां पर मैं आपको सबसे पहले इस Artificial Intelligence के पांच फायदे समझाता हूं। सबसे पहला फायदा है कि कंटेंट क्रिएशन बहुत ही आसान हो चुका है AI की मदद से। आज AI में इतने सारे टूल्स हैं जहां पर आपको एक सिंपल सा अगर ब्लॉग लिखना है तो पहले दो तीन हजार शब्दों का ब्लॉग लिखने के लिए शायद हमें दो चार घंटे लगते थे, लेकिन अब AI की मदद से आप यही काम दो चार मिनट में भी कर सकते हो। रिसर्च बहुत ज्यादा आसान हो चुकी है। पहले जमाने में हम गूगल पर जाकर कीवर्ड्स डाल के सर्च करते थे, सारे आर्टिकल्स पढ़ते थे और अपनी रिसर्च खुद करते थे। आज AI की दुनिया में अगर आप उसे सही प्रॉम्प्ट दो, यानी सही सवाल अगर आप उससे पूछो, तो ये AI ही जाकर पूरी रिसर्च करके आपको सीधे-सीधे रिजल्ट दे देगा। हाई क्वालिटी कंटेंट बनाना आज बहुत ज्यादा अफोर्डेबल हो चुका है AI की वजह से। पहले जमाने में अच्छे इमेजेस क्रिएट करना, एनिमेशंस क्रिएट करना, वीडियोस क्रिएट करना बड़े सारे पैसे मांगता था, लेकिन आज AI की मदद से कुछ ऐसे टूल्स आ गए हैं कि आप ये कंटेंट बहुत अच्छी क्वालिटी का बहुत ही कम खर्चे में बना सकते हो। नई कंटेंट की स्ट्रैटेजीज अब डेवलप हो रही हैं। जैसे जैसे मशीन्स इंटेलिजेंट हो रही हैं, वो सोशल मीडिया के सारे प्लेटफॉर्म्स के जो अल्गोरिदम हैं उन्हें समझने लगी हैं, और इसीलिए अब क्रिएटर्स जो हैं उन्होंने नई नई कंटेंट स्ट्रैटेजीज का इजाद किया हुआ है। एक और फायदा है कि बहुत सारा कंटेंट आप बहुत जल्दी बना सकते हो। जैसे कि पहले आपको रिसर्च करके इमेजेस बनाने के लिए, वीडियोस बनाने के लिए कई दिन लगते थे, लेकिन आज कुछ ऐसे टूल्स आ गए हैं AI में जहां पर आप सिर्फ अपनी फोटो दे दो और वो AI का जो टूल है वो खुद ब खुद आपकी वीडियो बना देगा कुछ ही मिनटों में। तो सोचिए, पहले जहां इतना ह्यूमन एफर्ट लगता था, आज चुटकियों में और मिनटों में ये सारा कंटेंट बन जाता है। आप बहुत सारा कंटेंट कम समय में बना सकते हैं।
ये कुछ फायदे हैं AI के, लेकिन कुछ नुकसान भी हैं। नुकसान यह है कि कंटेंट जो है वो बहुत ज्यादा रिपीटेटिव होने लगा है। जितने लोग उस टूल को यूज करते हैं हर किसी का कंटेंट एक जैसा लगता है, बहुत ज्यादा मशीन वाली फील आती है। देखिए, आखिर इंसान तो इंसान है, जो नेचुरल हम बात कर सकते हैं, अभी मशीन्स उतने डेवलप नहीं हुए हैं कि वो उतनी नेचुरल तरीके से आपको कंटेंट दे सकें। एक नुकसान यह है कि नेचुरल स्किल्स इसकी वजह से डिक्लाइन हो रहे हैं। काफी सारे लोग आज कैमरा को फेस नहीं करना चाहते, वो एक ही बार अपना फोटो देकर या बिना अपना चेहरा दिखाए कंटेंट बनाने की होड़ में है, और इसकी वजह से नेचुरल कंटेंट क्रिएशन के जो स्किल्स हैं ये कम होते जा रहे हैं। एक नुकसान यह है कि इसका जो फ्यूचर है वो अनश्योर है। मानकर चलिए कि आगे गूगल या बाकी के सर्च इंजिन्स ने मशीन जनरेटेड कंटेंट का रैंकिंग कम कर दिया, तो ये जितने कंटेंट क्रिएटर्स आज AI की मदद से कंटेंट क्रिएट कर रहे हैं, इनका ये सारा कंटेंट वेस्ट हो सकता है। डाउट्स हैं, अभी 100% गारंटी नहीं है कि AI का कंटेंट हमेशा चलता रहेगा, इसीलिए थोड़ा सोच समझकर काम करना जरूरी है। एक और नुकसान है कि ये AI के टूल्स हर किसी के लिए अवेलेबल है। कोई भी उठकर अपना कंटेंट बना सकता है, कोई भी उठकर अपने ब्लॉग्स लिख सकता है। ये इतना आसान होने की वजह से अब डिफरेंशिएट कर पाना कि कौन जेन्युइन है, कौन फेक है, कौन एक्सपर्ट है, कौन नया है, बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुका है। यहां पर मैंने आपको कुछ फायदे और कुछ नुकसान AI के समझाने की कोशिश की है, लेकिन अब इसका फ्यूचर क्या है तो ध्यान रखिए, मेरी, मुझे आपको इस पॉइंट पर सिर्फ दो बातें बतानी है। पहला तो यह है कि आगे चलकर हम AI का इस्तेमाल करें और AI हमारा इस्तेमाल ना करे तो शायद Digital Marketing और Artificial Intelligence के लिए ये विन विन सिचुएशंस हो सकती हैं। कई बार ये पूछा जाता है कि क्या AI की वजह से अब नौकरियां कम हो जाएंगी, क्या डिजिटल मार्केटर्स को काम नहीं मिलेगा? तो ऐसा नहीं है। यही बातें एक बार पहले भी किया करते थे लोग जब कंप्यूटर्स आए थे। जब कंप्यूटर्स पहली बार मार्केट में कॉमन होने लगे थे, हर किसी के घर में एक पीसी आने लगा था, तब लोग कहते थे कि अब नौकरियां नहीं मिलेंगी। लेकिन हम ह्यूमंस जो हैं, हम इवॉल्व करते हैं, हम हमेशा कोई ना कोई प्रॉब्लम सॉल्व करते रहते हैं और ये जो ट्रेंड है, ये ट्रेंड कभी खत्म नहीं होगा। हमारे अभी जो प्रॉब्लम्स चल रहे हैं उन्हें सॉल्व करने का काम अगर AI करता है तो हमारी जिंदगी के कुछ बड़े प्रॉब्लम्स भी हैं जिन्हें सॉल्व करने की तरफ हमारा ध्यान चला जाएगा।
कोई भी नई Technology जब मार्केट में आती है तो उसे सीखने के लिए, समझने के लिए, उसके सारे डायनामिक्स को परखने के लिए थोड़ा समय लगता है। मुझे ऐसा लगता है कि ये एक बहुत ही अर्ली स्टेज है Artificial Intelligence को जज करने की। हमें बहुत ज्यादा रिसेप्टिव होना जरूरी है, अपना दिमाग खुला रखना जरूरी है, और अगर कोई Technology ऐसी आ जाती है जो आगे लाइफ को बदल कर रख देगी तो हमें लेट नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो पहले आता है वो बहुत पैसा कमाता है। मैं Digital Marketing सिखाता हूं Hindi में, कंटेंट क्रिएशन, वेबसाइट्स बनाना, एसईओ करना, एडवर्टीजमेंट्स चलाना, AI की नॉलेज, ये सब कुछ मैं आसान Hindi भाषा में सिखाता हूं। अगर आपको लगता है कि ये सब सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है आपका बिजनेस Grow करने के लिए, आपका इन्फ्लुएंस Grow करने के लिए, लीड्स जनरेट करने के लिए, कंटेंट क्रिएट करने के लिए, तो इस वीडियो के नीचे जो डिस्क्रिप्शन है उस डिस्क्रिप्शन में मैंने मेरा एक फ्री कोर्स आपके लिए रखा है। पांच हजार रुपया इस कोर्स की वैल्यू है, लेकिन आपको आज फ्री दे रहा हूं। लिंक पर क्लिक कीजिए, इस कोर्स को हासिल कीजिए, देखिए डिजिटल इकोसिस्टम्स क्या होते हैं, उसके बाद आगे और बहुत सारी चीजें सीखेंगे।